हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Kripansh Experiment यूट्यूब चैनल में। गाइस आज हम लोग एक छोटा सा रोबोट बनाने वाले हैं। तो गाइस अगर आप लोगों को ये रोबोट अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो।
Zombie Apocalypse.
तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ पर एक वायर ले ले रहा हूँ मोटा सा। तो यहाँ पर इसको हमें इस प्लास के सहायता से इसको कट कर देना है। यहाँ पर मैं दो बराबर हिस्सों में इसे कट करने वाला हूँ। और यहाँ पर देख सकते हैं हमें कुछ इस प्रकार से ग्लूगन के सहायता से इसको चिपका देना है। ठीक से इसके ऊपर से भी हमें लगा देना है जिससे मजबूती से इस पर चिपक जाए। यहाँ पर दोनों साइड में इसको हमें चिपकाना है। तो यहाँ पर मैं बारी बारी दोनों साइड इसको चिपका दूँगा। इसके बाद हमें चाहिए इस आइसक्रीम स्टिक और यहाँ पर मैं मार्किंग कर लूँगा। हमें इसके एकदम मिड पॉइंट पे मार्क करना है। आप किसी भी सहायता से यहाँ पर कोई भी चिन्ह लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर एक सर्किल के सहायता से यहाँ पर गोला कर दे रहा हूँ और यहाँ पर दोनों पे हमें करके इसे ग्लूगन के सहायता से इस पर हमें खड़ा कर देना है इस मोटर को कुछ इस प्रकार से। अगर गाइज़ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमें इसको चिपकाने के बाद यहाँ पर चाहिए आइसक्रीम स्टिक, जो कि हमें छोटा-छोटा कट कर लिया है और इसको हमने येलो कलर से रंग भी दिया है और इसको भी हम ग्लूगन की सहायता से यहाँ पर चिपका देंगे। तो चलिए मैं इसे फटाफट यहाँ पर चिपका देता हूँ। इसको हमें ठीक से यहाँ पर चिपका देना है। दोनों साइड में हमें एक ही एक ही बराबर दोनों साइड चिपकाना है। तो चलिए मैं इसको दोनों साइड से चिपका देता हूँ। तो गाइज़ आप लोग वीडियो वॉच कर लेते हो वीडियो को, लेकिन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर इस वीडियो में कोई कमी रह जाए तो उसको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा, जिससे हम आने वाली वीडियो में उन कमियों का सुधार कर सकें। तो यहाँ पर हमें इसको ठीक से चिपका देना है बराबर। तो चलिए मैं इसको यहाँ पर सीधा करके भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये हमारा एक आइसक्रीम स्टिक अभी देख सकते हैं थोड़ा टेढ़ा है, तो हमको इसको भी सीधा कर लेना है। और इस इसके बाद हमें यहाँ पर चाहिए दो पेन का खाली रिफ़िल, जिसमें कि इंक भरा होता है। हमें बिना इंक वाला रिफ़िल भी चलती है यहाँ पर, तो हम बिना इंक वाली रिफ़िल लेंगे क्योंकि हमें तो कोई लिखने की यहाँ पर ज़रूरत है नहीं, बस सिर्फ हमें लगाना है। तो गाइज़ मैं यहाँ पर खाली इंक लूँगा, खाली इंक वाला यहाँ पर पेन का यूज करूँगा यहाँ पर।
कुछ इस प्रकार से, जो कि यहाँ पर इसके डंडे का काम करेगा। आपके पास अगर कोई पतला सा डंडा या फिर वायर हो है ये मोटा वाला, तो आप इसको भी लगा सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं आप यहाँ पर यही लगाएं। तो हमें इसको दोनों साइड में लगाना है। इसके बाद हम इसका कनेक्शन करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक बैटरी ले रहा हूँ थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का। इसके बाद मैं इसको यहाँ पीछे के साइड में यहाँ पर चिपका दूँगा। और इसके बाद मैं ले रहा हूँ एक स्विच, तो इसको भी मैं यहाँ नीचे के साइड में चिपकाने वाला हूँ। यहाँ पर मैं पूरा काम ग्लू गन की ही सहायता से कर रहा हूँ, जिससे कि ये तुरंत तुरंत चिपक जाए। तो यहाँ पर मैं इसको भी चिपका दूँगा। तो इसके बाद हमें इसका कनेक्शन करना है। तो कनेक्शन काफ़ी ईजिली हो जाएगा। बस सिर्फ आपको एक वायर सीधा मोटर से कनेक्ट कर देना है बैटरी का, और एक वायर इस स्विच में ले जाकर और मोटर का भी एक वायर स्विच में ले जाना है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर करके भी दिखा रहा हूँ। एक वायर मैं यहाँ पर देख सकते हैं स्विच के मिड पॉइंट पे कनेक्ट कर दिया हूँ। और यहाँ पर मैं एक वायर, जो कि अभी हमारा रेड वायर छोटा है, तो मैं इसको मोटर से एक और वायर लगा के यहाँ पर कनेक्ट कर दूँगा। तो मैं इसको यहाँ पर सोल्डिंग आयरन की सहायता से भी इस पर हम सोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इसको चलिए कनेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि ये अभी कनेक्ट नहीं हो रहा ठीक से, तो मैं इसको यहाँ पर पहले सोल्ड ही कर दूँगा। तो चलिए मैं इसको सोल्ड कर देता हूँ। तो गाइज़ मैंने इसको यहाँ पर सोल्ड कर दिया और मोटर का जो दूसरा वायर है इसको हमें स्विच में कनेक्ट करना है कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पर पहले सोल्ड करके यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। मैं भी इस पर सोल्ड नहीं किया था, तो मैं यहाँ पर पहले सोल्डिंग आयरन पेस्ट चढ़ाकर यहाँ पर मैं इसको सोल्ड कर दूँगा यहाँ पर कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पर हमें जो ये बिखरे वायर हैं इनको हमें टेप के सहायता से मिड में यहाँ पर चिपका देना है कुछ इस प्रकार से, आप देख सकते हैं वीडियो में। तो गाइज़ अगर आप लोगों को ये वीडियो नॉलेजफुल लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइज़ मैंने इसको जैसे ही ऑन किया ये गिर गया और इसका एक हाथ टूट गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको फिर से बनाने की कोशिश करूँगा। तो देख सकते हैं मैं इसको फिर से दूसरे प्रकार से बनाने की अब कोशिश करने जा रहा हूँ।
तो गाइस चलिए मैं इसको फिर से बनाता हूँ। तो गाइस इसे बनाने में भी बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है, फिर भी ये एक बार में टूट गया है। तो अभी हम इसको दोबारा बनाएंगे। ये मोटर तो वर्क कर रहा है, बस सिर्फ ये यहाँ पर सही से चिपका नहीं था, तो इसके लिए मैं दूसरा जुगाड़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं दो छोटे-छोटे टायर ले लिया हूँ और इसको मैं यहाँ पर दोनों साइड लगा दूँगा। तो गाइज़ यहाँ पर दोनों साइड ठीक से हमें इसको लगा देना है कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पर हमें पहले जैसा आइसक्रीम स्टिक को फिर से यहाँ पर लगाना है। तो चलिए मैं इसको यहाँ पर सेट कर देता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं मैं उसी प्रकार फिर से यहाँ पर सेट कर दिया हूँ। बस सिर्फ बैलेंस बनाने के लिए मैं बैटरी को नीचे कर दिया हूँ। और देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ग्लू गन स्टिक वेस्ट हो गया है। तो प्लीज़ हमारी मेहनत के लिए एक लाइक तो ज़रूर आप कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पर मेरा बैटरी भी डिस्चार्ज हो गया था, तो मैं इसको फिर से चार्ज करके यहाँ पर दिखा रहा हूँ आपको। इसको रोबोट जैसा दिखने के लिए मैं यहाँ पर एक फेस का स्टिकर भी लगाया था, जो कि ये बार-बार टूट जा रहा था क्योंकि ये सही से वर्क नहीं कर रहा था, बस सिर्फ ये बैलेंस नहीं ठीक से बना पा रहा था। तो यहाँ पर मैं इसको आपको भी चलाकर दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं सबसे पहले मैं यहाँ पर एक वायर ऊपर से लगा दे रहा हूँ, क्योंकि ये बार-बार नीचे की तरफ गिर जाता है और यहाँ पर गोल गोल घूमने लगता है। तो इस बार तो ये नहीं टूटता, बस सिर्फ देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज़ यहाँ पर इधर उधर चलने लगता है। देख सकते हैं आप ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ देख सकते हैं यहाँ पर गियर मोटर में यहाँ पर पूरा वायर यहाँ पर गोल गोल इसके अंदर हो गया है। तो फिर से मैं यहाँ पर कोशिश करूँगा। देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से इसको वर्क करना था, लेकिन ये डिसबैलेंस के कारण बार-बार नीचे की तरफ गिर जाता है और इधर-उधर चला जा रहा था। तो गाइस इसको बनाने में हमने बहुत मेहनत किया। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से हम ट्राई करेंगे और इसको हम ठीक करके आप लोगों को ज़रूर दिखाएंगे। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।